तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज 29 जनवरी 2020 बुधवार का दिन हो चुका है और जल्द ही 1 फरवरी 2020 आने वाला है। आपको बता दें 1 फरवरी 2020 से भारत में कुछ बड़े नियम लागू होने वाले हैं। आपको बता दें, ये नियम व्हाट्सएप को लेकर, घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर, एलआईसी की पॉलिसी को लेकर, इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनके ऊपर नया नियम लागू हो सकता है। तो दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में इन्हीं सब महत्वपूर्ण खबरों के बारे में और इन्हीं सब महत्वपूर्ण नियम के बारे में बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिना भगाए ध्यान से आखिर तक देखें ताकि कोई भी जानकारी मिस ना हो। अगर कोई ज्यादा जरूरी जानकारी मिस हो गई तो आपको आने वाले दिनों में दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो आइए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन हमेशा की तरह वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। तो आइए बिना देर किए चलते हैं सीधे आज के वीडियो की शुरुआत की तरफ और आपको बताते हैं पहला नियम जो कि 1 फरवरी 2020 से लागू हो सकता है। दोस्तों, भारत में जो पहला नियम लागू होने वाला है उस नियम के तहत भारत में बहुत सारे नियम लागू होंगे। यानी 1 फरवरी 2020 को भारत के लिए बजट पेश किया जाएगा। जी हां, आपको बता दें, जब भी भारत का बजट पेश किया जाता है तो ये बहुत सारे बातों पर और बहुत सारी चीजों पर असर डालता है, जैसे महंगाई पर, सस्ताई पर, नौकरी पर, पेंशन पर, किसी भी बड़ी योजना पर। तो सरकार की तरफ से 1 फरवरी के दिन भारत के लिए 2020 और 21 का बजट पेश होगा, जिसे भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पेश करेंगी। तो 1 फरवरी 2020 को पहला यही नियम है सबसे बड़ा, जो कि बजट को लेकर है। बजट के अंदर जो भी महत्वपूर्ण बातें होंगी, जो भी नई योजनाओं के बारे में बातें होंगी, जो भी नया नियम लागू होगा उसके बारे में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। आप नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको ताजा अपडेट मिले। 1 फरवरी 2020 से जो एक और बहुत बड़ा बदलाव होगा वो है व्हाट्सएप को लेकर। आपको बता दें, 1 फरवरी 2020 से लगभग 75 लाख स्मार्टफोन में व्हाट्सएप नहीं चलेगा। जी हां, इस बात का ऐलान व्हाट्सएप ने काफी पहले कर दिया था, लेकिन अब इसकी जो डेट है वो बिल्कुल नजदीक है और 1 फरवरी 2020 से अब एंड्रॉइड फोन में व्हाट्सएप काम नहीं करेगा। ये एंड्रॉइड वो फोन होंगे जो कि एंड्रॉइड वर्जन 2.3.7 पर चलते हैं। आपको बता दें, व्हाट्सएप उन आईफोन पर भी बंद हो जाएगा जो कि आईओएस 7 पर रन करते हैं। तो जो भी ऐसे वर्जन है आईफोन के और एंड्रॉइड के, तो इन पर अब व्हाट्सएप काम नहीं करेगा 1 फरवरी 2020 से। अगला जो बड़ा बदलाव होगा वो 1 फरवरी 2020 से है घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर। आपको बता दें, जब भी 1 तारीख आती है तो घरेलू गैस सिलेंडर के दाम बदल जाते हैं। तो 1 फरवरी 2020 से घरेलू गैस सिलेंडर के दाम महंगे हो सकते हैं। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि लगभग 2-3 महीनों से घरेलू गैस सिलेंडर के दाम बढ़ रहे हैं। आपको बता दें, 1 जनवरी को जो ताजा खबर आई थी उसके मुताबिक घरेलू गैस सिलेंडर के दामों में उन्नीस रुपए की बढ़ोतरी हुई थी। इसके अलावा अगर बात करेंगे 1 फरवरी से या फरवरी के महीने में अगले बदलाव की, अगले नियम की, तो वो है बैंकों के बारे में। जी हां, आपको बता दें, जितने भी bank हैं वो फरवरी के महीने में तेरह दिन तक बंद रह सकते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। आरबीआई की तरफ से ये ताजा लिस्ट जारी की गई है और बताया गया है कि फरवरी के महीने में bank कितने दिन तक बंद रहेंगे। तो फरवरी के महीने में bank दो दिन चार दिन बंद नहीं रहेंगे, बल्कि पूरे तेरह दिन तक bank बंद रहेंगे। आपको बता दें, जब bank बंद होते हैं तो कभी-कभी एटीएम में भी कैश की किल्लत हो जाती है, तो एटीएम की तरफ से भी थोड़ी सी परेशानी का आपको सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा आपको बता दें, जिस दिन 1 फरवरी 2020 होगा उसी दिन bank बंद होगा, क्योंकि उसी दिन बैंकों की हड़ताल है और उसके अगले दिन भी bank बंद रहेगा क्योंकि उस दिन संडे है। इसको छोड़कर फरवरी के महीने में और तेरह दिन bank बंद रहेंगे, तो आप अपने बैंकों के काम निपटा लें। अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन-कौन से दिन bank बंद रहेंगे स्टेट वाइज, तो हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देंगे जिस पर आप क्लिक करके ये जानकारी जान पाएंगे। बात करेंगे अगले नियम की जो कि फरवरी में बदल सकता है, जो कि लागू हो सकता है, वो है एलआईसी की तरफ से, यानी कि भारतीय जीवन बीमा निगम की तरफ से। आपको बता दें, भारत के इंश्योरेंस डिपार्टमेंट की तरफ से कुछ नए नियम लागू किए गए हैं इंश्योरेंस पॉलिसी पर। अब जो भी बीमा कंपनियां हैं उनको आने वाले दिनों में ऐसी ही पॉलिसी बेचने का अधिकार है जो कि भारतीय इंश्योरेंस डिपार्टमेंट यानी कि इरडा की तरफ से है। जो भी ऐसी योजनाएं हैं जो कि सरकारों के नियम पर खरी नहीं उतरती, उनके मुताबिक नहीं है, तो वो योजनाएं बंद होंगी। ताजा रिपोर्ट के मुताबिक अमर उजाला पर इस बात को बताया गया है कि ऐसी एलआईसी के यानी कि भारतीय जीवन बीमा निगम की तेईस योजनाएं हैं, तेईस पॉलिसी हैं जो कि बंद हो सकती हैं। तो एक फरवरी 2020 से और फरवरी के महीने में ये एक बड़ा बदलाव हो सकता है। तो अगर आपने एलआईसी की कोई पॉलिसी ले रखी है तो आप एक बार अपने एलआईसी के एजेंट से बात जरूर कर लें कि कहीं आपकी योजना तो इस लिस्ट में नहीं है। दोस्तों, एक फरवरी से जो अगला बदलाव होगा वो है आरबीआई की तरफ से। आपको बता दें, आरबीआई ब्याज दरों में यानी कि लोन की ब्याज दरों में कमी करता है या तो बढ़ोतरी करता है। आपको बता दें, बीते कुछ अरसे में आरबीआई की तरफ से ब्याज दरों में काफी ज्यादा कटौती की गई है, लेकिन आपको बता दें फरवरी के महीने में ब्याज दरों को स्थिर रख सकता है आरबीआई, यानी कि ना तो इसमें कुछ घटाया जाएगा और ना ही बढ़ाया जाएगा। जो भी दाम चल रहे हैं वो चलते रहेंगे। इस फरवरी के महीने में ब्याज दरों को नहीं छेड़ा जाएगा। दोस्तों, एक फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा वो है एटीएम कार्ड को लेकर। जी हां, अगर आप एटीएम कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, एटीएम से पैसे निकालते हैं, तो आपको बता दें एक फरवरी 2020 के बाद वो सभी एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे जिन पर चिप नहीं है। आपको बता दें, जिस तरीके से सिम पर एक गोल्डन कलर का चिप होता है, उसी तरीके से अब आपके एटीएम पर चिप होता है। लेकिन आपको बता दें, जो पुराने एटीएम कार्ड हैं उनमें ये चिप नहीं होता था। तो जो भी ऐसे एटीएम कार्ड हैं, चाहे वो किसी भी bank के हों, वो एक फरवरी 2020 से बंद हो सकते हैं। इसीलिए आपको नया एटीएम कार्ड लेना होगा अगर आपके पास वैसा एटीएम कार्ड है तो। दोस्तों, अगले नियम के बारे में बताने से पहले आपके लिए एक बड़ा सर्वे और एक बड़ा सवाल, अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे तो इससे बहुत कुछ पता चलेगा।
आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि भारत का सबसे बड़ा अस्पताल भारत के किस राज्य में है और उसका नाम क्या है। तो फटाफट से अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख डालिए। दोस्तों, एक फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा कि आधार कार्ड से लिंक नहीं होने पर भी एक्टिव रहेगा पैन कार्ड, कोर्ट ने बताई है इसकी वजह। जी हाँ, हाईकोर्ट ने पैन कार्ड और आधार कार्ड लिंकिंग को लेकर बड़ा फैसला दिया है। कोर्ट का कहना है कि अगर कोई व्यक्ति अपने पैन कार्ड को अपने आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाएगा तब भी उसका पैन कार्ड चालू रहेगा। आपको बता दें, बहुत दिनों से सरकार की तरफ से ये खबर आ रही थी कि अगर आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाएंगे तो आपका पैन कार्ड बंद हो जाएगा, रद्दी हो जाएगा। लेकिन कोर्ट ने इस पर साफ इनकार किया है और कहा है कि अगर कोई ऐसा नहीं करेगा तो उसका पैन कार्ड तब भी चलता रहेगा। आपको बता दें, गुजरात हाई कोर्ट ने कहा है कि आधार एक्ट का मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है और इस पर कोई फैसला नहीं आया है, इसीलिए अगर कोई आखिरी तारीख तक भी अपने पैन कार्ड को अपने आधार से लिंक नहीं करवाएगा तब भी उसके पैन कार्ड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दोस्तों, 1 फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा, मोदी सरकार का एक और तोहफा, गांव-गांव पाइपलाइन से गैस पहुंचाने की है तैयारी। जी हां, मोदी सरकार देश में ऊर्जा के मोर्चे में बड़ा कदम उठाने जा रही है। ताजा रिपोर्ट के मुताबिक ऐसी खबर आई है कि जल्द ही गांव-गांव तक, शहर-शहर तक जो घरेलू गैस है उसे गैस सिलेंडर के जरिए नहीं बल्कि पाइपलाइन के जरिए पहुंचाया जाएगा। आपको बता दें, हमारे देश के अंदर कई ऐसे बड़े-बड़े महानगर हैं जहां पर गैस सिलेंडर का यूज नहीं होता बल्कि पाइप के जरिए सीधे घर में बिजली कनेक्शन की तरह या पानी कनेक्शन की तरह गैस के पाइप को जोड़ दिया जाता है और फिर गैस का बिल आता है। तो इसी तरीके से अब पूरे देश में पाइपलाइन बिछाने की योजना है। दोस्तों, 1 फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा तो अब बिना डॉक्यूमेंट के आधार में बदलिए ईमेल, देने होंगे सिर्फ पचास रुपए। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं, आधार कार्ड हमारे लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है। कोई सरकारी काम हो या प्राइवेट काम हो, हमें आधार कार्ड की जरूरत पड़ती है। लेकिन आपको बता दें, अगर आपके आधार कार्ड से आपका ईमेल आईडी कनेक्ट रहेगा तो इससे आपको बहुत सारा फायदा मिल सकता है। कभी आपका आधार कार्ड खो जाएगा तो इसमें भी आपको ईमेल आईडी की सहायता मिलेगी। आपको बता दें, पहले ईमेल आईडी आधार कार्ड में लिंक करवाने पर शायद डॉक्यूमेंट लगता था, लेकिन अब जो ताजा रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक आप आधार सेंटर जाएंगे और ईमेल आईडी देंगे और पचास रुपए देंगे तो आपका ईमेल आईडी आपके आधार कार्ड से लिंक हो जाएगा। फिर आप ईमेल पर आधार कार्ड की बहुत सारी सर्विसों का यूज कर पाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं आधार कार्ड के, या आधार कार्ड सेंटर भी जा सकते हैं। दोस्तों, 1 फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा, आधार कार्ड से लिंक होगा वोटर आईडी कार्ड, यानी कि पहचान पत्र। कानून मंत्रालय ने दे दी है चुनाव आयोग को मंजूरी। जी हां, आपको बता दें, चुनाव आयोग ने 2019 के अगस्त महीने में सरकार को एक प्रस्ताव भेजा था और प्रस्ताव में चुनाव आयोग ने कहा था कि जितने भी पहचान पत्र हैं उनको आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाए। आपको बता दें, सरकार ने चुनाव आयोग की बात को मंजूर कर लिया है और अब आने वाले दिनों में सभी लोगों को अपना पहचान पत्र अपने आधार कार्ड से लिंक करवाना होगा। ऐसा करने से बताया जा रहा है एक बड़ा फ़ायदा कि अब कोई भी डबल डबल वोटिंग नहीं कर पाएगा। फ़िलहाल इसकी सूचना नहीं दी गई है कि इसे लिंक कैसे करना है। इसके बारे में जैसे ही कोई ताज़ा अपडेट आएगा तो हम आपको ज़रूर बताएँगे। दोस्तों, एक फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा, केंद्र सरकार की नई योजना, कारोबार के लिए बनेगा नेशनल बिज़नेस रजिस्टर। जी हाँ सरकार की तरफ़ से एक और घोषणा की गई है। आपको बता दें, सरकार की तरफ़ से एक ऐलान किया गया है जिसके तहत अब एक और नया रजिस्टर बनेगा जिसका नाम होगा एनबीआर, यानी कि नेशनल बिज़नेस रजिस्टर। आपको बता दें, इस रजिस्टर में उन सभी कारोबारियों का काम दर्ज किया जाएगा जो कि छोटे छोटे कारोबारी है। इस रजिस्टर के तहत सरकार कारोबार का नाम जानेगी, लोकेशन जानेगी, कारोबार में क्या क्या काम होते हैं आपको ये बताना होगा, कर्मचारियों की संख्या क्या है और आपको पैन और टेन नंबर देना पड़ेगा। तो जल्द ही इस कानून की शुरुआत भी हो सकती है। दोस्तों, एक फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा, अब आधार के बिना नहीं खरीद पाएँगे सोना चांदी और ये सभी चीज़ें। सरकार ला सकती है नया नियम। जी हाँ आधार कार्ड को लेकर आज की बड़ी खबरों में काफ़ी बड़ी बड़ी खबरें आई हैं। जैसा कि पहली खबर में हमने आपको बताया कि अब आधार कार्ड को वोटर आईडी से लिंक करवाना होगा। वहीं अब आधार कार्ड को लेकर दूसरी बड़ी खबर यह है कि अब आने वाले दिनों में आपको सोना चांदी खरीदने पर आधार नंबर देना होगा। आपको बता दें, अभी दो लाख रुपए से ज़्यादा सोना खरीदने पर पैन नंबर देना होता है, लेकिन अब आपको आने वाले दिनों में किसी भी तरह का सोना खरीदने पर आधार कार्ड देना होगा। इसके अलावा एक और बड़ा बयान आया है जिसके तहत सरकार नॉन ज्वेलरी कारोबार पर भी इस नियम को लागू कर सकती है, यानी सोना चांदी को छोड़कर जो भी और सामान है। दोस्तों, एक फरवरी 2020 से जो अगला नियम लागू होगा, कर्मचारी ने कंपनी को नहीं दिया पैन कार्ड या आधार कार्ड तो कटेगा 20 फ़ीसदी टीडीएस, यानी कि 20 फ़ीसदी सैलरी कट जाएगी। जी हाँ, अगर किसी कर्मचारी ने अपने कंपनी यानी नियोक्ता को स्थायी खाता संख्या यानी कि पैन कार्ड या आधार कार्ड उपलब्ध नहीं करवाया तो उसके सैलरी में से 20 फ़ीसदी या इससे भी ज़्यादा की कटौती हो सकती है टीडीएस के मद्देनजर। आपको बता दें, ये कटौती उन पैसों पर होगी जो पैसा टैक्स के योग्य होगा। तो दोस्तों, यही कुछ नियम है जो नए महीने के तहत लागू हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.